तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं अमेजन पे वॉलेट बैलेंस को बैंक में ट्रांसफर करने की, जो कि आज की वीडियो में जो एप्लीकेशन मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, एप्लीकेशन बिल्कुल नया है और उसके अंदर अभी अमेजन पे का ऑप्शन आ रहा है। तो अगर आपके भी अमेजन वॉलेट में गिफ्ट कार्ड या फिर कैशबैक अमाउंट फंसा हुआ और आप उसको बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हो तो मेरी इस वीडियो को बिना स्किप करे कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि इस वीडियो में गाइस मैं आपको फुल प्रोसेस बताने वाला हूँ कि कैसे ये एप्लीकेशन मिलेगी, कैसे आपको ट्रांजेक्शन करना है, कितने चार्जेस लगेंगे और कितना समय लगेगा आपके अमाउंट को आपके बैंक में ट्रांसफर होने के लिए। तो भाई वीडियो को बिना एक पॉइंट स्किप करें कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि एप्लीकेशन बिल्कुल नया है। अगर आप लोग वीडियो को स्किप कर करके देखते हो और पहले ही जाके वहां पे ट्रांजेक्शन कर लेते हो और अगर आपका कोई भी अमाउंट वहां पे फंस जाता है, आपका किसी भी प्रकार का लॉस हो जाता है, तो भैया उसके लिए हम लोग बिल्कुल भी रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो इसलिए मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि एप्लीकेशन बिल्कुल नया है, पहले आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लीजिए और यहाँ पे पेमेंट प्रूफ देख लीजिए। अगर मेरा अमाउंट मेरे बैंक में ट्रांसफर हो जाता है तो उसके बाद इसमें आपको बताऊंगा कि एप्लीकेशन कहाँ से मिलेगी, एप्लीकेशन का नाम क्या है। लेकिन उससे पहले अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो भाई सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे जरूर सेट करें। तो चलिए फटाफट से एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आपको बताते हैं कंप्लीट प्रोसेस। तो सिंपली गाइस मैंने एप्लीकेशन को ओपन कर दिया। अब देखो मैं आपको एक बात बता दूं कि अभी मैं इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नहीं दूंगा, पहले मैं इसको चेक करूंगा और अगर ये एप्लीकेशन वर्किंग होती है यानी कि जेन्युइन होती है तो उसके बाद इसमें आपको इस एप्लीकेशन का लिंक अपने Telegram channel पे दे दूंगा। तो Telegram channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अगर आप लोगों को इस एप्लीकेशन का लिंक चाहिए तो भाई टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, जो कि अगर ये एप्लीकेशन वर्किंग होती है तो इसका लिंक आप लोगों को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, जहां से आप लोग इजीली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। तो देखो कि अभी तो मैंने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया, अकाउंट वगैरह मैंने पहले ही क्रिएट कर रखा है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम प्रोसेस की तरफ चलेंगे, ठीक है, जो कि यहाँ पे एड मनी का ऑप्शन आ रहा है, चलिए एड मनी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अमाउंट एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है तो अमाउंट यहाँ पे हम एंटर कर लेते हैं। देखो शुरुआत में अभी तक मैंने इस एप्लीकेशन को यूज नहीं करा, इसलिए मैं यहाँ पे ज्यादा अमाउंट की एड मनी नहीं करूंगा, क्योंकि बाद में अगर ये एप्लीकेशन वर्किंग नहीं हुआ तो यहाँ पे हमारा जो अमाउंट है वो फंस जाएगा, तो इसका कोई भी फायदा नहीं है। मैं यहाँ पे दस रुपये एंटर करके चलिए एड मनी पे क्लिक करेंगे। एड मनी पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे इसका जो पेमेंट गेटवे है वो आपके सामने ओपन होने लगेगा। तो यहाँ पे देखो कि इस प्रकार का ऑप्शन आ रहा है, चलिए अभी स्किप पे क्लिक करेंगे। उसके बाद गाइस यहाँ पे हमें जो है यूपीआई एप्लीकेशन वगैरह बताई जा रही है, तो हम इसको जो है स्किप करेंगे और उसके बाद यहाँ सिंपली वॉलेट का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, ये जो वॉलेट का ऑप्शन आ रहा है चलिए वॉलेट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो गाइस कि आपको जो है सच में अमेजन पे का ऑप्शन मिल रहा है, जो कि यहाँ पे अमेजन पे का ऑप्शन हो गया, एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया, फोन पे हो गया, ओला मनी हो गया, और इसके अलावा फ्री चार्ज वॉलेट हो गया, मोबीक्विक वॉलेट हो गया, और यहाँ पे रिलायंस जियो मनी का भी वॉलेट आपको मिल जाता है। तो अभी हम बात कर रहे हैं अमेजन पे की, तो यहाँ पे देखो कि आपको सबसे ऊपर अमेजन पे का ऑप्शन मिल रहा है, चलिए अपन इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे गाइस आपको चार्जेस वगैरह बताए जाएंगे कि भैया आपका जो एड मनी वाला अमाउंट है वो है इतना, आपको कन्वीनियंस फीस इतनी लगेगी और जीएसटी आपको इतनी लगेगी, और टोटल आपका जो पेएबल अमाउंट है यानी कि टोटल आपको इतनी अमाउंट की पेमेंट करना पड़ेगा। तो समथिंग यहाँ पे दो परसेंट के अकॉर्डिंग ही चार्ज लगेगा, इससे ज़्यादा का चार्ज अभी आपको नहीं लगेगा। यहाँ पे आपको चार्जेस वगैरह बता दिए जाएंगे। इसके बाद चलिए अपन पे पे क्लिक करेंगे। अब पे पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे देख लेते हैं कि यहाँ पे हमें जो है अपने अमेजन अकाउंट को लॉगिन करना होगा। तो देखो ये सारा प्रोसेस मैं आपके सामने ही कर रहा हूँ, जिससे कि अगर ये एप्लीकेशन सच में जेन्युइन हुई तो आप लोग इस एप्लीकेशन की मदद से ईजिली अमेजन का बैलेंस बैंक में ट्रांसफर कर पाएंगे। तो यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद चलिए हम कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे।
कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे पासवर्ड एंटर करने का ऑप्शन आ रहा है, तो हम पासवर्ड भी अपना एंटर कर लेते हैं। पासवर्ड एंटर करने के बाद चलिए अपन यहाँ साइन इन पे क्लिक करेंगे। अब साइन इन पे क्लिक करने के बाद गाइस हमारे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया गया है। तो चलिए ओटीपी का हम यहाँ पे वेट करते हैं और जैसे ही ओटीपी, चलिए ओटीपी भी मुझे रिसीव हो चुका है, ओटीपी को भी हम यहाँ पे फिलअप कर लेते हैं। ओटीपी को भी मैंने फिलअप कर दिया। इसके बाद साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन इन पे क्लिक करने के बाद गाइस हमारा जो अकाउंट है वो लॉगिन हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे मैं जो है दस रुपये की ट्रांजेक्शन कर रहा हूँ, बाईस पैसे का मुझे चार्ज लग रहा है और बीस रुपये मेरे अमेजॉन वॉलेट में पड़े हुए पड़ेगा। इसके बाद चलिए अपन पे नाउ पे क्लिक करेंगे। अब पे नाउ पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे अपन थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि इसके बाद हमें ओटीपी ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा। यहाँ पे सेंड ओटीपी का ऑप्शन आ रहा है, चलिए अपन इस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद दोबारा से हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दिया गया है। ओटीपी रिसीव भी हो चुका है। चलिए ओटीपी को हम यहाँ पे एंटर कर लेते हैं। ओटीपी को एंटर करने के बाद चलिए कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पे हमारी जो ट्रांजेक्शन है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो रही है। अपन को यहाँ पे जस्ट थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे देख सकते हो कि मेरी जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि मेरी जो एड मनी है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद चलिए ओके पे क्लिक करेंगे। अब ओके पे क्लिक करने के बाद गाइस हम आ जाएंगे इस एप्लीकेशन के होम पेज पे। अब देखो ये सारा प्रोसेस मैं आपको लाइव ही करके दिखा रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद गाइस हम यहाँ पे ये चेक करेंगे कि आखिर हमारा ये अमाउंट कहाँ पे ऐड हुआ, यानी कि कौन से ऑप्शन पे ऐड हुआ। तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है चेक बैलेंस का, जो कि यहाँ पे देख सकते हो चेक बैलेंस का ऑप्शन आ रहा है। चलिए अपन इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपने जो भी ऐड मनी करा होगा ना, जो भी आपने अमाउंट ऐड करा होगा वो अमाउंट आपका यहाँ पे शो हो जाएगा। तो चलिए अभी ओके पे क्लिक करेंगे। तो चलिए अभी हम बात करते हैं कि आखिर इस अमाउंट को अपने बैंक में किस प्रकार से ट्रांसफर कर सकते हैं। तो देखो उसके लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है वॉलेट टू बैंक ट्रांसफर का, ठीक है। ये देख सकते हो वॉलेट टू बैंक ट्रांसफर का ऑप्शन आ रहा है। चलिए अपन इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा, जो कि यहाँ पे सबसे ऊपर आपका जो है रजिस्टर मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर एंटर कर देंगे, जो भी इस एप्लीकेशन में रजिस्टर है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद डी एम टी लॉगिन का ऑप्शन आ रहा है। चलिए अपन इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद इस यहाँ पे मुझे लग रहा है कोई इशू चल रहा है, थोड़ा सा मैं इसको एक बार और ट्राई कर लेता हूँ, ठीक है। शायद यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम चल रही है, मैं एक बार और इस पर क्लिक करके देख लेता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं, ठीक है। प्लीज़ वेट के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि एक एरर आ रहा है, जो कि यहाँ पे टेक्निकल एरर बताया जा रहा है। तो मैं इसको एक दो बार और ट्राई कर लेता हूँ। देखो यहाँ पे तो ऐड मनी तो हमारी सक्सेसफुली हो गई, लेकिन इस अमाउंट को हम बैंक में ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो यहाँ पे जो है अभी दिक्कत आ रही है। तो मैं एक दो बार ट्राई कर लेता हूँ। वैसे यहाँ पे अभी भी टेक्निकल एरर ही बताया जा रहा है, तो मैं इसको बैक कर लेता हूँ। और बैक आने के बाद इस यहाँ पे हम दूसरा ऑप्शन चेक कर लेते हैं, जो कि यहाँ पे एक फंड ट्रांसफ़र का ऑप्शन आ रहा है। तो चलिए अपन इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे मोबाइल नंबर वगैरह मांगा जा रहा है। तो चलिए मैं जो है अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, ठीक है। मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे, उसके बाद अमाउंट में मैंने दस रुपये ऐड करे थे तो वही अमाउंट मैं यहाँ पे एंटर करूँगा। और उसके बाद यहाँ पे ट्रांजैक्शन पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो ये जो भी आपका ट्रांजैक्शन पासवर्ड हो ना, आपने सिंपली उसको यहाँ पे एंटर कर लेना, ठीक है। और उसके बाद अगर आप चाहो तो यहाँ पे कोई रिमार्क एंटर कर सकते हो, कुछ भी एंटर कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है।
और उसके बाद चलिए अपन सबमिट पे क्लिक करके देख लेते यहाँ पे इनवैलिड ट्रांजेक्शन पासवर्ड बताया गया, तो मैं यहाँ पे सिंपली इसको बैक कर लेता हूँ, ठीक है। और हम यहाँ पे एक दूसरा भी ऑप्शन ट्राई करेंगे, जो कि इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे स्कैन क्यूआर कोड का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे अपना जो है पेटीएम का बिजनेस अकाउंट का क्यूआर कोड स्कैन करने वाला हूँ, क्योंकि पर्सनल क्यूआर कोड स्कैन करूँगा तो हो सकता है कि ये उसको भी ना ले। तो यहाँ पे चलिए क्यूआर कोड को हम स्कैन कर लेते हैं। क्यूआर कोड को स्कैन कर लिया तो इनवैलिड क्यूआर कोड यहाँ पे बताया जा रहा है, जो कि आप लोग देख सकते हो कि इनवैलिड क्यूआर कोड बताया जा रहा है। तो अभी हमारा बैलेंस किसी भी ऑप्शन से यूज नहीं हो रहा है, ना ही फंड ट्रांसफ़र वाले ऑप्शन से, ना ही वॉलेट टू बैंक ट्रांसफ़र से। वॉलेट टू बैंक ट्रांसफ़र पे अगर हम लोग जा रहे हैं तो यहाँ पे टेक्निकल एरर बताया जा रहा है, तो हो सकता है कि कोई टेक्निकल इशू चल रहा हो, क्योंकि अभी हाल ही में ही ये एप्लीकेशन लॉन्च हुआ है और इस पर अमेजोन पे का भी ऑप्शन आ रहा है। तो जितने ज़्यादा लोगों को पता चल रहा है उतने ही ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं। लेकिन अभी हम ये देख लेते हैं कि जो हमारा अमाउंट यहाँ पे ऐड हुआ, वैसे तो अभी तो ये अमाउंट मेरे बैंक में ट्रांसफ़र नहीं हो रहा, तो मैं यहाँ पे करता क्या हूँ कि मोबाइल प्रीपेड पे चलता हूँ और यहाँ पे एक नंबर एंटर कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे नंबर वगैरह एंटर करके यहाँ पे दस रुपये अमाउंट भी एंटर कर दिया। इसके बाद यहाँ प्रोसीड रिचार्ज का ऑप्शन आ रहा है, चलिए इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा वॉलेट बैलेंस को यूज करने का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि यहाँ से हम जो है वॉलेट बैलेंस को भी यूज कर सकते हैं और इसके अलावा आपको अदर भी पेमेंट का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो देखो फिलहाल रिचार्ज वाले ऑप्शन पे तो इस बैलेंस को यूज करने का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन बैंक ट्रांसफर वाले ऑप्शन पे अभी जो है इसका सर्वर डाउन बताया जा रहा है। तो देखो इस पे ऐड मनी वगैरह तो हो रही है, लेकिन फिर भी मैं अभी आपको इस एप्लीकेशन का लिंक नहीं दूंगा, क्योंकि अभी मुझे कोई भी कंफर्मेशन नहीं मिली है कि अगर आप लोग यहाँ पे ऐड मनी कर लेते हो तो वो अमाउंट आपके बैंक में ट्रांसफर होगा या फिर नहीं। और अगर यहाँ से ये अमाउंट मेरे बैंक में ट्रांसफर हो जाता है तो, तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको मैं अपने Telegram channel पे दे दूंगा, जो कि Telegram channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उस लिंक पे क्लिक करके आपको टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लेना है, जो कि अगर आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेते हो और ये एप्लीकेशन वर्किंग निकलती है तो गाइस मैं इसका लिंक आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, जिसपे कि आप सिर्फ दो परसेंट के चार्जेस देके और अनलिमिटेड अपने अमेजन पे बैलेंस को ईजिली अपने बैंक में ट्रांसफर कर पाएंगे। बाकी आपकी मर्जी है, अगर आपको कोई अदर मेथड पता है, अदर एप्लीकेशन को यूज करना है, आप लोग अदर एप्लीकेशन भी यूज कर सकते।